हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब और welcome to my channel Ask Anju Jadon. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी सर्दी खांसी के कुछ आयुर्वेदिक आठ दस उपाय हैं, वो मैं आज आपको बताने वाली हूँ। उसमें से जो चीज़ आपके घर में अवेलेबल हो और जो चीज़ आपको सूट करती हो, उस एक उपाय को आप करके आपको सर्दी है या खांसी है उसको आप तुरंत ही ठीक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, अगर सर्दी या खांसी आपको ज़्यादा दिनों तक रहती है तो आपके शरीर का जो इम्यूनेशन होता है वो बहुत ही ज़्यादा जल्दी डाउन हो जाता है और इसमें सबसे ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं कि कोरोना बहुत जल्दी ऐसे लोगों पे इफ़ेक्ट करता है कि इम्यून जिन लोगों का इम्यूनेशन कमज़ोर हुआ उसी को कोरोना सबसे ज़्यादा जल्दी हो जाता है। तो अब हमें क्या करना है, अगर आपको थोड़ी सी भी सर्दी खांसी का एहसास हो रहा है तो आज जो मैं आपको उपाय बताऊंगी उनको आप करके तुरंत ही अपनी सर्दी या खांसी है उसको ठीक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको सर्दी है या खांसी है तो इसमें सबसे पहला उपाय आपको क्या करना है, दही में सफ़ेद बूरा मिलाकर आपको उसको पी लेना है। और इसी में दूसरा जो उपाय है उसमें आपको 60 ग्राम अदरक का रस लेना है और 60 ग्राम शहद लेना है और इन दोनों चीज़ों को मिलाकर आपको चाटना है। अब इसमें मैं आपको तीसरा उपाय जो बता रही हूँ उसमें आपको काली मिर्च, सौंठ, छोटी पीपल, इन तीनों चीज़ों को आपको बराबर मात्रा में लेना है और इनको बिल्कुल बारीक पीस लें। और पीसने के बाद इसमें चार गुना आपको गुड़ मिलाना है और गुड़ मिलाने के बाद एक मटर का दाना जो होता है उसके बराबर आप गोली बना लें और उन गोलियों को गर्म पानी के साथ आप खाएंगे तो आपकी सर्दी या खांसी बहुत ही ज़्यादा जल्दी ठीक हो जाएगी। अब चौथे उपाय में आपको अनार का के फल का जो रस होता है उसको लेना है, दूब का रस और गुलाब जल, और इन सारी चीज़ों को मिलाकर नाक को अगर आप तर रखेंगे तो आपका जुकाम जो है बहुत ही ज़्यादा जल्दी ठीक हो जाएगा। और इसी तरह से पांचवें उपाय में आपको उबलते हुए गर्म उड़द को नमक मिलाकर भोजन के बाद खाना है। अब मैं आपको इसका जो छठवां उपाय है वो बताती हूँ। उसमें आपको क्या करना है कि दालचीनी, तेज़पात, इलायची, नाग केसर और बच, और इसके साथ में बाय बिडंग, हींग और काला जीरा, इन सभी चीज़ों को आपको बराबर लेकर महीन पीस लेना है और इसका जो होता है चूरन बना लें और उस चूरन को बनाकर उसकी पोटली बनाकर आप उसको सूंघेंगे तो आपका जुकाम बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। और सातवें उपाय में आपको लेना है नौसादर और चूना, इन स, इन दोनों चीज़ों को बराबर लेकर पीस कर एक शीशी में भर लें और उसका जो ढक्कन होता है वो टाइट करके लगा दें और इस बोतल को आप चार बार दिन में सूंघेंगे तो आपका जुकाम बहुत ही ज़्यादा जल्दी ठीक हो जाएगा। और इसमें एक उपाय है, शक्कर का धुआं सूंघने से आपका जुकाम जो है बहुत ही ज़्यादा जल्दी रिकवर हो जाता है।
अब नेक्स्ट उपाय जो मैं आपको बता रही हूँ, उसमें आपको साठ ग्राम हल्दी लेनी है और दस ग्राम काली मिर्च और थोड़ा सा इसमें काला नमक और आधा किलो पानी में आपको इसको बहुत ज़्यादा गर्म करना है और उतना गर्म करें कि जो आधा किलो पानी है वो उससे और कम हो जाए, काफ़ी कम हो जाए। फिर उसको आप छान लें और छानने के बाद आपको ये गरम गरम पीना है। इससे आपकी सर्दी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। और इसी तरह से गरम गरम भुने हुए जो चने होते हैं उन्हें सूंघें और सूंघने के साथ में आप उन्हें खाएं, तो इससे सर्दी है या खांसी है वो आपकी तुरंत ही ठीक हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आज मैंने कुछ सर्दी खांसी के उपाय बताए हैं, तो इनमें से जो भी उपाय आप करना चाहते हैं, जो आपको ठीक लगे, वो एक उपाय आप करके अपनी सर्दी खांसी तुरंत ठीक कर सकती हैं। और इसी तरह से मैं आपके लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाती रहूँगी, तो टाइम से आपको इन्फॉर्मेशन मिले इसके लिए आपको वीडियो के नीचे लाल बटन है उसको क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करके शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye, have a nice day.